मैं आशीष मिश्रा अपने YouTube channel finance Gyan Guru में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज मैं पुलिस बलों के बारे में बताने वाला हूं कि वहां पे कौन-कौन सी पेनाल्टीज होती हैं। तो जैसा कि रूल 34 में बताया गया है कि वहां पे दो तरह की पेनाल्टीज होती हैं। पहला है मेजर पेनाल्टीज और दूसरा है Minor penalties. मेजर पेनाल्टीज जब आप कोई बड़ी घटना को अंजाम देते हैं, उसके प्रति फल के रूप में आपको जो पनिशमेंट दिया जाता है वह मेजर पेनाल्टीज के अंतर्गत आता है। और Minor penalties जब आप कोई छोटा-मोटा काम ऐसा कर देते हैं जिससे आपको डिपार्टमेंट पनिश करता है तो वह Minor penalties के अंतर्गत आता है। मेजर पेनाल्टीज जो होती है वह रूल 36 में उसको बताया गया है कि किस प्रकार से उसको डील किया जाएगा, किस प्रकार से आपको दिया जाएगा। और Minor penalties को रूल 37 में बताया गया है कि किस प्रकार से आपको दिया जाएगा। तो यह दोनों पेनाल्टीज हैं जिसको लगाने का पूरा तरीका बताया गया है। तो अभी हम लोग देखेंगे कि Minor penalties होती कौन-कौन सी हैं। तो Minor penalties के अंतर्गत है, पहला है सेंसर है, दूसरा है आपकी पदोन्नति को रोक देना, तीसरा है बिना संचयी प्रभाव के और उसकी पेंशन पर प्रतिकूल प्रभाव न डालते हुए 3 वर्ष से अनधिक अवधि के लिए वेतन के समय मान, मान में एक स्तर से कमतर चरण में कमी कर देना। चौथा है वेतन वृद्धि को रोक देना। और पांचवा है किसी भी राशि का जुर्माना जो 7 दिन के वेतन से अधिक न हो से दंडित करना। तो ये 5 तरह के दंड हैं, इनको हम लोग बारी-बारी से देख लेते हैं। पहला है घोर निंदा। घोर निंदा मतलब कि एक ऐसा व्यक्ति जिसने कोई ऐसा पनिशमेंट वाला काम किया है जिसको 37 में डील किया गया है और उसको एक सेंसर दिया जाता है। सेंसर में उसकी निंदा की जाती है कि आपने जो भी काम किया है बहुत ही निंदनीय किया है, जिसकी घोर निंदा की जाती है और भविष्य में आप अगर ऐसा काम करते हैं तो जिसके लिए आपको अन्य किसी दंड से दंडित किया जा सकता है, इसलिए आप भविष्य में ऐसा कोई काम ना करें। अब हम देखते हैं कि अगर आपको सेंसर मिला है तो उसका आपके भविष्य में क्या प्रभाव पड़ता है। तो पहला है कि आपके पदोन्नति पर प्रभाव पड़ेगा। दूसरा है अगर आप डेपुटेशन में जाना चाह रहे हैं तो वहाँ पर इसका प्रभाव पड़ेगा। तीसरा है विभागीय परीक्षा आप नहीं दे पाएंगे, इसका प्रभाव विभागीय परीक्षा में भी होगा। जो लोग इसके लिए उपयुक्त होते हैं, जो जिनकी आयु होती है, जिनकी योग्यता होती है ऐसी, वह विभागीय परीक्षा से भी वंचित किए जा सकते हैं। इस तरह से सेंसर का अपना एक महत्व है और सेंसर का लगभग प्रभाव 6 महीने तक होता है। सेंसर के बाद है पदोन्नति पर रोक। तो पदोन्नति पर रोक लगाया जा सकता है भविष्य में। मान लो कि अगर आपकी पदोन्नति आने वाली है तो हो सकता है 1 साल के लिए, 2 साल के लिए, 3 साल के लिए आपको पदोन्नति पर रोक लगा दी जाए 37 के अंतर्गत। जब आपकी निकट भविष्य में पदोन्नति आने वाली होती है उस दशा में यह 37 के अंतर्गत दिया जाता है।
तो यह भी एक पदोन्नति पर रोक दूसरा महत्वपूर्ण जो पनिशमेंट है, वह आपका जो है थर्टी सेवन के अंतर्गत दिया जाने वाला दूसरा महत्वपूर्ण पनिशमेंट है। इसके अंतर्गत तीसरा है बिना संचय प्रभाव के और उसकी पेंशन पर प्रतिकूल प्रभाव न डालते हुए तीन वर्ष से अनधिक अवधि के लिए वेतन के समयमान में एक स्तर से कमतर चरण में कमी करना। इसका मतलब ये है कि आपका मान लो कि जो भी इंक्रीमेंट है, मान लो एक इंक्रीमेंट को तीन साल के लिए काटा जा सकता है या एक साल के लिए या दो साल के लिए काट दिया गया, लेकिन दो साल मैक्सिमम तीन साल तक आपका काटा जा सकता है। तीन साल के बाद उसको पुनः आपको आपके वेतन में जुड़ जाएगा और जिसका वेतन भविष्य में ना तो का आपका संचयी प्रभाव उसका कभी आपके वेतन पे देखने को मिलेगा और ना ही उसका आपके भविष्य में जब आप पेंशन जाते हैं तो उसका प्रभाव पेंशन के रूप में देखने को मिलेगा। मतलब कि यह भी थर्टी सेवन के अंतर्गत मिलने वाला तीसरा जो है पनिशमेंट है। तो यह एक पनिशमेंट है जो जिसका बिना संचय प्रभाव के पनिशमेंट मिलता है, मतलब कि आपके वेतन में जो कटौती की जाती है वह तीन साल से अधिक में नहीं की जा सकती। चौथा है वेतन वृद्धि पर रोक। भविष्य में आप मान लो आपके पास अभी आप एक भी इंक्रीमेंट आपके पास नहीं है, पहले ही आपके इंक्रीमेंट सारे कट चुके हैं, तो अब भविष्य में आपके वेतन वृद्धि पर रोक लग सकता है। हो सकता है आपका भविष्य में जो ही इंक्रीमेंट लगने वाला होगा तो वो ऐसा आदेश दिया जा सकता है कि भविष्य में आपका जो पहला इंक्रीमेंट है एक साल तक नहीं लगेगा या दो साल तक नहीं लगेगा या तीन साल तक नहीं लगेगा, भविष्य का जो आपका इंक्रीमेंट है वह आपका रोक दिया जाएगा। ऐसा क्यों किया जाएगा? मान लो कि आप कभी विभागीय परीक्षा कुछ ऐसा है जिसको आपको पास करना महत्वपूर्ण था, लेकिन आप पास करने में विफल रहते हैं, या आपका शारीरिक स्वास्थ्य आपका उपयुक्त नहीं है जिसके अंतर्गत भी आपका वेतन वृद्धि रोका जा सकता है। और तीसरा है कि मान लो आपको एक स्थान से दूसरे स्थान पर आपको भेजा जा रहा है, आपकी पोस्टिंग की जा रही है, जो भी है कुछ भी है, अगर आप उससे भी मना कर रहे हैं तो उसमें भी आपको वेतन वृद्धि में रोक लगाई जा सकती है। तो इस तरह से वेतन वृद्धि पर रोक लगाई जा सकती है। चौथी पनिशमेंट है थर्टी सेवन के अंतर्गत मिलने वाली। इसके बाद जो पांचवी है, किसी भी राशि का जुर्माना जो सात दिन से अधिक ना हो आपके ऊपर यह भी जुर्माना लगाया जा सकता है। एक दिन का जुर्माना आपके वेतन का, एक दिन का वेतन काटा जा सकता है, दो दिन का काटा जा सकता है, चार दिन का काटा जा सकता है, लेकिन मैक्सिमम सात दिन का वेतन आपका काटा जा सकता है। इससे ज़्यादा वेतन आप में आपका वेतन किसी भी दशा में थर्टी सेवन के अंतर्गत नहीं काटा जाएगा, मतलब Minor penalties.